This video is for educational purpose. Everything you will listen in this video is taken from the internet or any book or any documentary which is available for public. Hello friends, welcome और welcome back to my channel कहानी हरिद्वार से। जो कहानी आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, वो एक सीरियल किलिंग की कहानी है, जो कि 2010 से 2018 के बीच हुए कुछ कत्लों के ऊपर आधारित है। उस समय पुलिस काफ़ी परेशान थी क्योंकि एमपी में तो लोगों की लाशें मिल ही रही थी, इसके साथ साथ उसके आसपास के स्टेट जैसे कि महाराष्ट्र, यूपी और यहाँ तक कि झारखंड में भी कुछ लाशें मिलने का सिलसिला शुरू हो गया था। ये महाराष्ट्र में नासिक, सतारा, इसके अलावा भोपाल के आसपास के इलाकों में भी मिल रही थी। ये लाशें जगह जगह मिलती थी, कभी सड़क के किनारे, कभी हाईवे के किनारे, कभी नाली के पास, कभी पहाड़ी इलाकों में और कभी कभी किसी नदी नाले में भी लाशें मिल रही थी। तो पुलिस काफ़ी परेशान हो रही थी इन लाशों को देखकर, लेकिन उनको कोई भी सबूत नहीं मिल रहा था कि ये किन लोगों की लाशें हैं। जितनी भी लाशें थीं वो न्यूट थीं, उनके कपड़े उतार लिए गए थे, इसलिए उनको पहचानने का जरिया और भी कम हो गया था। पुलिस इन लाशों को आपस में कनेक्ट नहीं कर पा रही थी क्योंकि अलग अलग इलाकों में मिली थी। एक ही राज्य के अलग अलग इलाकों में अलग अलग पुलिस स्टेशन होते हैं, तो हर एक पुलिस स्टेशन अपना अपना रिकॉर्ड रखता है और वो जनरली अपनी जानकारियाँ आपस में साझा नहीं करते, जो कि एक बहुत बड़ी कमी है। इस कारण ये लाशें आपस में कनेक्टेड किसी को भी नज़र नहीं आ रही थी। हर एक जो राज्य की पुलिस थी वो अपने अपने स्तर पर इन लाशों की जाँच करने में लगी थी। पहली दो लाशें महाराष्ट्र में मिलती हैं, फिर झारखंड में, फिर यूपी में, फिर राजस्थान, एमपी, इस तरह से कई राज्यों में लाशें मिलती चली जाती हैं। धीरे धीरे आठ साल का वक्फा गुजर जाता है क्योंकि 2010 से ये सिलसिला शुरू हुआ था और अब 2018 आ चुका था। इनमें से ज़्यादातर लाशों की शिनाख्त भी नहीं हो पाई। कुछ समय तक तो पुलिस ने उसे मोर्ग में रखा और उसके बाद उसका अंतिम संस्कार कर दिया गया। इनके केस से रिलेटेड कोई भी क्लू नहीं मिला। कई सारे केसेस बंद हो चुके थे और कुछ ठंडे बस्ते में पड़े थे। पुलिस हाथ पर हाथ धरकर बैठी थी कि शायद अपने आप ही कोई क्लू सामने आएगा और तब ये केसेस खुल जाएंगे। इन लाशों की एक और ख़ास बात होती थी कि इन पर इंजरी मार्क्स नहीं होते थे, कोई चाकू का निशान या कोई भी जख्म का निशान नहीं पाया जाता था। ऐसा नज़र आ रहा था कि शायद इनको गला घोट कर मारा गया है या फिर जहर देकर मारा गया है। फिर भोपाल में एक और लाश मिलती है। इस लाश के भी कपड़े नहीं थे और उसके सारे बॉडी पार्ट सलामत थे और उस पर कोई इंजरी मार्क्स भी नहीं थे। जो लास्ट लाश पुलिस को मिली उसके आसपास एक संदिग्ध व्यक्ति भी घूमता हुआ नजर आया था। तो फिर उन लोगों ने उस संदिग्ध व्यक्ति को पकड़ लिया और पुलिस स्टेशन ले आए। जब पुलिस स्टेशन लाकर उससे पूछताछ और पिटाई की गई तो उसने बताया कि हाँ, इसको मैंने ही मारा है और ये एक ट्रक ड्राइवर है। और उसने बताया कि हम लोग ट्रक ड्राइवर्स को लूट कर उनकी हत्या कर दिया करते थे। फिर पुलिस को शक होता है कि कुछ और लाशें भी उनके शहर में ऐसी मिली थीं, करीब चार पांच लाशें, जिनके बदन पर भी कपड़े नहीं थे और उन पर भी कोई इंजरी मार्क्स नहीं थे और वो भी ऐसी ही नज़र आ रही थी।
अब जब उस व्यक्ति से गहनता से पूछताछ की जाती है तो वो बहुत सारे लोगों के नाम लेता है और तीन चार लोगों को अरेस्ट भी कर लिया जाता है। ये लोग बताते हैं कि हमारा एक गैंग है और हम लोग ट्रक को लूटते हैं और ट्रक ड्राइवर की हत्या कर देते हैं ताकि वो कुछ भी पुलिस के पास जाकर बता ना पाए। धीरे धीरे करके और कत्ल के केस भी खुलते जाते हैं और लोग भी अरेस्ट होते जाते हैं। जितने भी लोग अरेस्ट हो रहे थे वो अपने गैंग के सरगना का एक ही नाम ले रहे थे, वो नाम था Adesh Khamara. वो बता रहे थे कि हमारे गैंग का लीडर है। फिर पुलिस भोपाल में उसके पते पर जाती है Adesh Khamara के, लेकिन वो अपने घर पर मिलता नहीं है। ऐसा पता चलता है कि उसका जो बेटा था वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय था, उसकी एक बेटी भी थी, बीवी थी, लेकिन उसका कुछ भी पता नहीं था। वो घर छोड़कर भाग गया था क्योंकि उसे खबर लग गई थी कि उसके साथ ही पकड़े गए हैं। उसके घर वालों को भी बिल्कुल भनक नहीं थी कि उनका पिता या उनका पति बाहर जाकर क्या करता है। वो लोग बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो गए ये जानकर कि इतना सीधा साधा दिखने वाला वो व्यक्ति एक हत्यारा भी हो सकता है और सिर्फ हत्यारा नहीं, एक सीरियल किलर भी हो सकता है। इस Adesh Khamara की भोपाल के बाहरी इलाके में tailor की एक बहुत बड़ी दुकान थी। ये स्थान था मंडीदीप। वहाँ पर उसकी दुकान बड़ी अच्छी चलती थी। उसका बहुत अच्छा मिजाज भी था। वो अपने कस्टमर से बहुत अच्छी तरीके से बात करता था, हंसमुख था और एक मिलनसार व्यक्ति था। ऐसा नहीं था कि वो रूड था या फिर थोड़ा साइको नज़र आता था, ऐसा कुछ भी नहीं था। वो बिल्कुल एक नॉर्मल हंसमुख व्यक्ति था जिसके बारे में जानकर हर कोई शॉक्ड रह गया। अब मैं आपको इस Adesh Khamara की थोड़ी सी हिस्ट्री बताना चाहूँगी। भोपाल के इंडस्ट्रियल एरिया में रहने वाले पेशे से दर्जी Adesh Khamara के पिता सेना में नायब सूबेदार थे। पिताजी की वजह से घर में आर्मी जैसा डिसिप्लिन का माहौल रहता था। उनके जो पिताजी थे वो बहुत ज़्यादा मारते पीटते थे अपने घर में बच्चों को और छोटी-छोटी बातों के लिए भी अपने बच्चों को घर से बाहर निकाल देते थे। स्पेशली Adesh Khamara के ऊपर उनका गुस्सा बहुत उतरता था। इस तरह से इसे बचपन में पिता का प्यार नहीं मिला। धीरे धीरे वो इंट्रोवर्ट होता चला गया। बचपन से ही उसके मन में गुस्सा भरता जा रहा था अपने पिता के प्रति। 2005-6 से इसने जुर्म की शुरुआत कर दी थी। पहले इसने शुरू में फिरौती मांगी, छोटे मोटे क्राइम किए। अपने अंकल, इसके एक अंकल थे अशोक खमारा, उनसे काफ़ी प्रभावित था। ये जो अशोक खमारा था ये एक खतरनाक हत्यारा था। पहली बार Adesh Khamara ने 2007 में एक ट्रक लूटा था, लेकिन उसने ट्रक ड्राइवर की उस समय हत्या नहीं की थी। उन्होंने सिर्फ ट्रक लूटा और उसको छोड़ दिया। अशोक खमारा जो कि Adesh Khamara का चाचा था, वो जहर खुरानी गिरोह से ताल्लुक़ रखता था। अब वो फरार है काफ़ी सालों से, पता नहीं उसने कितने मर्डर्स किए हैं, लेकिन अशोक खमारा दावा करता था कि उसने 100 से ऊपर लोगों की हत्याएँ की हैं। एक तरह से वो भी एक सीरियल किलर था इसका चाचा, लेकिन वो आज भी फरार है और अभी तक पकड़ा नहीं गया। और अपने उसी चाचा से ही Adesh Khamara बहुत ज़्यादा प्रभावित था। छोटे मोटे क्राइम करने के बाद वो ट्रक लूटने वाले गैंग का सक्रिय सदस्य बन गया, एक तरह से उनका लीडर ही बन गया और तीन सालों के अंदर उसने खुद के हाईवे चोरों का गैंग बना लिया। ये ट्रक को लूट कर ट्रक ड्राइवर की हत्याएँ कर दिया करते थे ताकि कोई भी सबूत ना मिल पाए, ट्रक ड्राइवर पुलिस के पास ना जा पाए। 2010 में उसे महाराष्ट्र पुलिस ने अरेस्ट किया था एक छोटे मोटे क्राइम में, लेकिन डेढ़ साल बाद उसे जमानत मिल गई।
और उसके बाद से और ज़्यादा सावधान होकर क्राइम करने लगा। खैर, अब जब इन्हें Adesh Khamara का नाम पता चल गया तो पुलिस वाले उसे ढूंढते रहे, बहुत ज़्यादा उसकी तलाश की गई लेकिन वो कहीं भी नहीं मिला। फिर पुलिस को एक इन्फॉर्मेशन मिली कि वो सुल्तानपुर के जंगलों में छुपा हुआ है। तब पुलिस टीम उसे ढूँढने जाती है और एक महिला एसपी जिनका नाम था बिट्टू शर्मा, वो उसे पकड़कर वहाँ से वापस लेके आती हैं। अब तक एमपी पुलिस को लग रहा था कि हमारे चार पाँच मर्डर्स के केस खुल चुके हैं और वो अभी भी बहुत खुश थे, उन्हें नहीं पता था कि ये कितना खतरनाक हत्यारा उन्होंने पकड़ा है। जब उससे पूछताछ की गई तो उस समय उसकी उम्र 48 साल थी। उसके हाव भाव बिल्कुल नॉर्मल थे, वो कहीं से भी एक खतरनाक हत्यारा नहीं लग रहा था और उसको देखकर पुलिस वालों को भी डर नहीं लग रहा था। उन्हें लग रहा था कि इन सबने मिलकर चार पाँच लोगों को मारा है तो कोई इतनी बड़ी बात उनको नज़र नहीं आ रही थी। वो सीधा साधा ही व्यक्ति दिख रहा था, लेकिन ये मान रही थी पुलिस कि ये क्रिमिनल होगा, लेकिन इतना खतरनाक भी नहीं है। अब पुलिस उससे भी पूछती है, अलग से पूछताछ करती है कि तुमने कुल कितने कत्ल किए, तो वो उंगलियों पर गिनती गिनने लगता है, एक दो तीन चार करके वो गिनता जाता है, दस पंद्रह बीस पच्चीस, और पुलिस वाले उसका मुँह ताकते रह जाते हैं कि ये कर क्या रहा है। तब तक उसकी गिनती तीस तक चली जाती है। फिर वो रुक जाता है और बताता है कि मैंने तीस कत्ल किए हैं। ये सुनकर तो पुलिस वालों की हालत ख़राब हो जाती है और इतने आराम से वो बता रहा था कि मैंने इतने सारे कत्ल किए हैं, मैंने किसको कैसे मारा, कहाँ मारा, उसको डिटेल में सारी बातें याद थी। उसका I Q बाद में पता चला कि बहुत ज़्यादा हाई था। उसे डेट तक याद थी कि उसने किस डेट पे किसको मारा, वो किस जगह पर थे, उन लोगों ने मरने से पहले क्या खाया था, कपड़े उनके कैसे थे, कपड़ों का क्या किया, कपड़ों का क्या कलर था, ये भी उसे याद था। फिर किसको उन्होंने कैसे मारा, जहर देकर मारा या गला घोट कर मारा, अगर जहर देकर मारा तो किस चीज़ में जहर दिया, शराब में दिया, कोल्ड ड्रिंक में दिया या खाने में दिया। उसने डिटेल में सारे तीस के तीस कत्लों को एक्सप्लेन किया। पुलिस घबरा गई थी, उसे समझ में आ गया था कि ये एक खतरनाक सीरियल किलर है। Adesh Khamara को जेल में बंद कर दिया गया। फिर Adesh Khamara ने अगले दिन एक ऑफिसर को बुलाया और उसे बताया कि मुझे तीन कत्ल और याद आ गए हैं। इन कत्लों को भी उसने पूरा डिटेल में समझाया, बताया और उनकी भी उसको सारी डिटेल्स याद थी। यहाँ तक कि उसे भी याद था कि तैंतीस के तैंतीस लोगों की बॉडी उसने कहाँ डंप की। जब पुलिस ने तफ्तीश की तो पाया कि उसके सारी बताई गई लोकेशंस ठीक हैं और वहीं से बॉडीज मिली थी। ये जो हाईवे गैंग था ये ट्रक ड्राइवर्स के साथ दोस्ती कर लिया करते थे। ये लोग जनरली लिफ्ट मांगा करते थे ट्रक ड्राइवर से और ट्रक ड्राइवर थोड़े से पैसे के लालच में कि हमें थोड़ा सा किराया मिल जाएगा, इस लालच में उन्हें बिठा लिया करते थे। जब ये बैठ जाते थे तो ये सीधे साधे तो दिखता ही था, ये सबसे अच्छे से दोस्ती कर लेता था, घुल मिल जाता था। इन्होंने जितने भी कत्ल किए सारे ट्रक ड्राइवर्स के या फिर क्लीनर्स के किए। अब ये लोग ट्रक में बैठकर दोस्ती करके उनको शराब ऑफर करते थे, अपने साथ शराब लेकर चलते थे, जिसमें कई बार इन्होंने जहर भी मिलाया होता था। अगर कोई शराब नहीं पीता था तो उसको कोल्ड ड्रिंक में जहर देते थे, अगर वो कोल्ड ड्रिंक में नहीं पीता था तो फिर उसको खाने में जहर देते थे। फिर जब वो व्यक्ति मर जाता तो उसके सारे कपड़े उतार लेते थे ताकि उसके पहनावे से भी पहचान ना हो कि वो किस एरिया का है, क्योंकि कई बार लोगों के कपड़े से भी अनुमान लगाया जा सकता है कि वो किस एरिया या किस राज्य का है।
फिर ये लोग ट्रक का सारा माल बेच देते थे और अपने अपने घर चले जाते थे। उसके इतने डिटेल में सब कुछ बताने के कारण, उसके इतने नॉर्मल व्यवहार के कारण ऐसा लगता है कि उसकी दिमागी स्थिति ठीक नहीं थी। हो सकता है वो सजा से बचने के लिए भी कुछ एक्टिंग कर रहा हो, लेकिन उसे सारी चीज़ें याद थी। ये बहुत ही अजीब सी बात है। जब इन लोगों से पूछा गया कि ये हत्याएँ करने के पीछे उनका क्या मकसद है तो बाकी सबने तो यही मकसद बताया कि पैसा, कि वो लोग चाहते थे कि उनके पास बहुत सारा पैसा हो, ट्रक का माल बेच देते थे और उसके बाद पैसा कमाते थे। लेकिन जब Adesh Khamara से भी ये पूछा गया तो उसने पुलिस को बताया कि जब मैं दुकान से घर जाता था अपनी दुकान बंद करके तो मुझे रास्ते में ऐसा लगता था कि मैं तेज धार हथियार को घिस रहा हूँ या फिर किसी व्यक्ति को फांसी पर लटका रहा हूँ, उसकी हत्या कर रहा हूँ और मेरी बहुत ज़्यादा इच्छा करती थी ऐसा काम करने की। उसके बाद मुझे लगा कि मुझे ऐसा ही कुछ करना चाहिए। मेरा बहुत ज़्यादा इंस्टिंक्ट था कि मैं किसी को मारूं। और जब मैंने बहुत ज़्यादा सोचा तो मुझे लगा कि जो ट्रक ड्राइवर्स होते हैं, इनकी ज़िंदगी बहुत मुश्किल होती है। ये लोग हमेशा यात्रा में रहते हैं, अपने घर से दूर रहते हैं। दिन रात ये लोग ट्रक चलाते हैं, इनके खाने, सोने, रहने का कोई ठिकाना नहीं होता और पता नहीं कितने कितने महीनों तक अपने बीवी बच्चों से, अपने माँ बाप से ये लोग दूर रहते हैं। तो एक तरह से देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा दुख भरी है। तो मैं इन लोगों को मुक्ति दिलाना चाहता था, मोक्ष दिलाना चाहता था इस ज़िंदगी से। इसलिए मैंने सोचा कि ट्रक ड्राइवर्स को मारने से मेरी इच्छा भी पूरी हो जाएगी और इन लोगों को इस गंदी ज़िंदगी से भी मुक्ति मिल जाएगी, इसलिए मैं इनको मारता था। तो ये सारी बातें सुनकर भी ऐसा लगता है कि इसकी दिमागी स्थिति ठीक नहीं थी। खैर, Adesh Khamara एक खमारा जाति से है, जो कि बहुत पढ़े लिखे होते हैं, अच्छे लोग होते हैं। ऐसा नहीं है कि ये लोग किसी ठग जाति से हैं या किसी क्रिमिनल पेशे से ताल्लुक़ रखते हैं। लोग अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग हैं और बड़ी बड़ी नौकरियों पर इनके साथ के लोग पोस्टेड हैं। बंटवारे के समय ये लोग पाकिस्तान से इंडिया आए थे। ये लोग काफ़ी मेहनत कश होते हैं। हो सकता है इसे और कत्ल भी आगे चलकर याद आ जाएं, जिस तरह से इसे बाद में तीन कत्ल याद आ गए थे, हो सकता है इसको और ज़्यादा कत्ल याद आ जाएं। हालांकि इस घटना को अब तीन चार साल बीत चुके हैं और अभी तक उसने और कोई कत्ल कन्फेस नहीं किया है। ये Adesh Khamara, जो कि एक सीरियल किलर है, ये इंडिया में सेकंड नंबर का ऑफिशियल सीरियल किलर अब बन चुका है। फर्स्ट नंबर पे रमन राघव है, जो कि 1970 के टाइम पर सक्रिय था। उसके नाम पर 42 रजिस्टर्ड मर्डर्स के मामले थे और इस पर 33 रजिस्टर्ड मर्डर्स के मामले हैं। अगर इसको और ज़्यादा कत्ल याद आते हैं या फिर साबित होते हैं तो हो सकता है रमन राघव से भी आगे निकल जाए। हालांकि कहा जाता है कि ऐसे भी सीरियल किलर्स हैं जिन्होंने सैकड़ों लोगों की हत्याएं की है, लेकिन वो ऑन रिकॉर्ड नहीं है, वो ऑफ रिकॉर्ड्स हैं, इसलिए उनको हम ऑथेंटिक नहीं मान सकते। एक तरह से यही इंडिया में सेकंड सबसे बड़ा सीरियल किलर है। फिलहाल इस केस में कुल तेरह आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं और इस केस का कोई फैसला अभी तक नहीं आया है। तो आज की ये कहानी यहीं पर समाप्त होती है। मैं जल्दी ही आपके लिए अपनी दूसरी कहानी लेकर आऊँगी। Thank you so much for listening my stories. Thank you so much.